बिहार में बोगस वोटिंग इस चुनाव में कहीं भी प्रयोग नहीं होंगे। उसकी पूरे प्रोसेस किए हैं कि जैसे ही ये पूरी तरह बायोमेट्रिक होगा, वेब कास्टिंग के माध्यम से बूथ की सारी स्थिति को राज्य निर्वाचन आयोग देखेगा, क्योंकि ये बायोमेट्रिक से पता चल जाएगा लोगों को कि कौन व्यक्ति वोट कर रहा है।
बिहार में पंचायत चुनाव इसी महीने 24 सितंबर से शुरू होने जा रहा है, लेकिन इससे ठीक पहले Patna हाईकोर्ट ने एक याचिका दायर की गई थी Patna हाईकोर्ट में, जिस पर सुनवाई करते हुए बिहार राज्य निर्वाचन आयोग को अगले चार हफ्ते में VVPAT मशीन के प्रयोग के लिए रिपोर्ट सौंपने को कहा है। पूरा मामला क्या है, मेरे साथ इस वक्त इस पर बातचीत करने के लिए, इसके साथ ही पंचायत चुनाव में इस बार क्या कुछ नया एक्सपेरिमेंट होने जा रहा है, इन सभी मुद्दों पर बात करने के लिए बिहार के पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी हैं। सर, सबसे पहले तो ये जो चार हफ्ते में रिपोर्ट सौंपने को कहा गया है, ये मामला क्या है? VVPAT मशीन क्या सरकार के पास है इतनी?
देखिए, एक आवेदन आया है हाईकोर्ट में। हाईकोर्ट के माध्यम से ये राज्य निर्वाचन आयोग को निर्देशित किया गया है कि आप इसकी समीक्षा करें और समीक्षा उपरांत आप इस पर आदेश जारी करें। अब राज्य निर्वाचन आयोग तय करेगा कि आगे की कार्रवाई VVPAT में करना है, नहीं करना है, यह राज्य निर्वाचन आयोग तय करेगा। तो ये पूरा पूरा प्रोसेस राज्य निर्वाचन आयोग के अधीन है। लेकिन बिहार राज्य निर्वाचन आयोग ने और कई बड़े फैसले लिए हैं। उसमें महत्वपूर्ण है कि बिहार में बोगस वोटिंग इस चुनाव में कहीं भी प्रयोग नहीं होंगे। उसकी पूरे प्रोसेस किए हैं कि जैसे ही ये पूरी तरह बायोमेट्रिक होगा और जब चुनाव बूथ पर कोई नम, बूथ नंबर एक पर अपना वोट डालेगा तो चाहकर भी बूथ नंबर दो पर वोट नहीं कर सकेगा।
बायोमेट्रिक मशीन किसी भी चुनाव में पहली बार प्रयोग होने जा रहा
हाँ, पूरी तरह। हम लोग जो अभी तक, क्योंकि बिहार के पंचायत चुनाव में तो इस तरह का कोई प्रोसेस नहीं है, तो इस तरह की स्थिति पहली बार बिहार में उत्पन्न हुई है और लोग, ये नया एक्सपेरिमेंट है, क्योंकि अभी राष्ट्रीय स्तर पर जो चुनाव होते हैं उसका भी इस तरह का कोई प्रोसेस अभी नहीं अपनाया गया। ये पहला चुनाव है क्योंकि बोगस वोटिंग को रोकना है, तो इसलिए इस पूरे प्रोसेस को अपनाया जा रहा है।
है। ये और इसके साथ साथ इस बार बिहार में जो पंचायत चुनाव है उसमें क्या कुछ नया एक्सपेरिमेंट होने जा रहा है?
देखिए, दो तीन चीज़ें और हैं। एक है कि वेब कास्टिंग के माध्यम से बूथ की सारी स्थिति को राज्य निर्वाचन आयोग देखेगा, और दूसरा कि काउंटिंग में काउंटिंग में कोई कैंडिडेट यदि नहीं भी जाएगा तो वेबकास्ट के माध्यम से, साइट के माध्यम से, राज्य निर्वाचन आयोग के साइट के माध्यम से भी अपने घर से पूरी प्रोसेस को देख सकता है कि काउंटिंग में कितने बूथ नंबर पाँच खुला तो उसमें कितना वोट हमको मिला, किसको दूसरे को कितना मिला, ये सारे प्रोसेस उसमें होंगे। और तीसरा जो एक सबसे महत्वपूर्ण है कि हम पूरे चुनाव प्रोसेस में हम लोग को रिपोर्ट लेने का एक बड़ा इम्पोर्टेंट था कि क्योंकि जनता को ये बताना पड़ता है कि चुनाव प्रोसेस में क्या, कितने लोगों ने वोट किया, किस वर्ग के लोगों ने किया, बच्चों ने किया, जो 18 से 25 वर्ष के हैं, 25 वर्ष से 40 वर्ष के हैं, महिलाएं कितने वोट की, ये सारे प्रोसेस भी हम लोग के जिससे एक एक घंटे पर सारा रिपोर्ट आता जाएगा, क्योंकि ये बायोमेट्रिक से पता चल जाएगा लोगों को कि कौन व्यक्ति वोट कर रहा है, कौन महिलाएं कि, कितने परसेंट लोगों ने वोट किया। यह पूरी प्रोसेस को राज्य निर्वाचन आयोग कर रहा है और फ्री एंड फेयर चुनाव कराने का पूरा प्रोसेस किया जा रहा है।
सर, एक सवाल है, जो जब विधानसभा चुनाव हुआ तो हमने देखा कि शिक्षक वर्ग जो है, बिहार में जो शिक्षक हैं वो लंबे वक्त से नाराज़ चल रहे थे और कहीं ना कहीं जेडीयू बीजेपी सरकार को इसका खामियाजा भुगतना पड़ा था। बड़ी बड़े संख्या में शिक्षकों की नाराज़गी दिखी थी। इस बार बिहार में पंचायत चुनाव है तो पंचायत चुनाव से ठीक पहले शिक्षकों की नाराज़गी की बात आ रही है। ये भी कहा जा रहा है कि पिछले तीन चार महीने से जो उनके वेतन है वो नहीं मिले हैं, तो इससे बचने के लिए पंचायती राज विभाग क्या कर रहा है?
नहीं, देखिए, पूरा प्रोसेस राज्य निर्वाचन आयोग को तय करना है, ये उन्हीं के अधीन है। हमारा सिर्फ हम चीज़ों को कैसे उपलब्ध कराना ये हमारा काम है। ऐसी कोई स्थिति उत्पन्न नहीं है बिहार में और शिक्षकों के ही माध्यम से हम सारे चुनाव कराते रहे, उन्हीं के माध्यम से चुनाव होते भी रहे। और सरकार ने नियोजन शब्द हटाकर सीधा शिक्षक बहाली का प्रक्रिया अपनाया है और स्वाभाविक है एनडीए की सरकार ने ही लगभग चार लाख लोगों शिक्षकों को बहाल किया है और धीरे धीरे जहां पंद्रह सौ रुपया शिक्षा मित्र के तौर पर बहाली हुई थी 2001 में, आज उनको चालीस हजार से अधिक का तनख्वाह मिल रहा है। तो ये प्रोसेस है, सरकार इसको करेगी। जो उनकी मांगों उस पर शिक्षा मंत्री जी उस पर विचार कर रहे हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी विचार कर रहे हैं।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।